Hello students, YouTube channel Socio Classes में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में BA 4th semester के Most Important Question History के लिए डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने इंग्लिश मीडियम में ये डिस्कस किए थे। आपकी डिमांड थी कि इसको हिंदी और पंजाबी में अपलोड किया जाए, तो इसलिए ये हिंदी में अपलोड किए गए हैं और पंजाबी में भी कर दिए गए हैं। वहाँ से आप अपने मीडियम के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस देख सकते हो और बाकी सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो भी यहीं पे मिल जाएंगे। सभी सब्जेक्ट्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेबस के वीडियो बना दिए गए हैं और हिंदी और पंजाबी में बनाए जा रहे हैं। इसमें आपका पेपर का पैटर्न जैसा होगा वैसे ही क्वेश्चंस तैयार किए गए हैं। आप सिलेबस का वीडियो देख सकते हो, वहाँ से अपना सिलेबस चेक कर सकते हो। और ये शॉर्ट क्वेश्चंस पहले दिए गए हैं, उसके बाद long questions, long question unit wise ही दिए गए हैं। आप इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। शॉर्ट क्वेश्चंस जितने दिए हैं, इसके अलावा जब आप लॉन्ग क्वेश्चन करोगे तो उसके बीच में से भी शॉर्ट क्वेश्चंस की तैयारी आपकी हो जाएगी। और लॉन्ग क्वेश्चंस सारे इसी में से आने की पॉसिबिलिटी है। और जैसे कि आपके यून-, एक यूनिट में से दो क्वेश्चन आने हैं तो एक यूनिट, एक क्वेश्चन तो पक्का इसमें से हो सकता है। तो इसलिए इन क्वेश्चन में से कोई भी आपने छोड़ना नहीं है, पूरे क्वेश्चंस की तैयारी करनी है और आपका पेपर बहुत अच्छा होगा अगर ये सारे क्वेश्चंस आप अच्छे से तैयार करके जाते हो। बाकी इसके संबंधित जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो बीच-बीच में बताती रहूँगी। अभी है शॉर्ट क्वेश्चन, जिसमें आपने क्वेश्चन से तैयार करने हैं। उसमें फर्स्ट है भाई लहना जी कौन थे। नेक्स्ट है मंजी प्रथा क्यों और किसके द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट पृथिया कौन थी। And next question Akal Takht Sahib की स्थापना किसने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बंदा सिंह बहादुर की राजधानी का क्या नाम था। And then M I S L को परिभाषित कीजिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन द्वितीय एंग्लो सिख युद्ध के दो परिणाम लिखिए। प्रशासन बोर्ड के सदस्य कौन थे। उसके बाद जब्ती व्यवस्था क्या थी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया था। एंड then शुद्धि आंदोलन के बारे में आप क्या जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भारत माता सोसाइटी की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है एसजीपीसी का गठन कब हुआ था। एंड then Michael O'Dwyer को किसने गोली मारी। एंड then PEPSU की फुल फॉर्म क्या होती है। एंड नेक्स्ट है जाति व्यवस्था पर गुरु नानक देव जी के विचार। एंड मसंद सिस्टम, भाई गुरदास, उदासी संप्रदाय। एंड then Guru Angad Dev ji द्वारा गुरु गद्दी की धारणाओं का महत्व। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन प्रशासन बोर्ड, रोल्ट एक्ट, जैतो मोर्चा, गुरुद्वारा सुधार आंदोलन। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आज़ाद पंजाब योजना, पेप्सू, यहाँ पेप्सू के बारे में आपने लिखना है, सीमा आयोग एंड सचार फार्मूला।
सेंट्रल सिख लीग। ये शॉर्ट क्वेश्चंस थे। अब है यूनिट फर्स्ट के लॉन्ग क्वेश्चंस जो इस तरह से हैं। जैसे ही आपको ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपने लॉन्ग क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन ज़रूर देनी है, कंक्लूड ज़रूर करना है। जो जिस तरह के क्वेश्चन आपको पूछा गया है, अगर पॉइंट बना के दे सकते हो तो बेटर है, तो उसके अकॉर्डिंग करना है। अगर दो पार्ट्स में क्वेश्चन पूछा गया है, दोनों पार्ट्स पार्ट्स का आपने डिटेल करना है, क्योंकि नंबर डिवाइड किए जाते हैं। और इसमें लॉन्ग क्वेश्चन इस तरह है, सिख धर्म के विकास में गुरु अंगद देव जी एवं गुरु अमरदास जी के योगदान का वर्णन कीजिए। And next question, Guru Tegh Bahadur ji की शहादत के कारणों और प्रभावों की चर्चा कीजिए। ये दोनों चीज़ें पूछी गई हैं, दोनों के बारे में लिखना आपने। नेक्स्ट है, आदि ग्रंथ के संकलन प्रसंग एवं महत्व पर एक निबंध लिखिए। एंड then Guru Gobind Singh ji द्वारा खालसा के निर्माण के महत्व पर चर्चा कीजिए। यहाँ खालसा के निर्माण का क्या बेनिफिट हुआ है सोसाइटी को, उसके बारे में आपने बताना है। एंड नेक्स्ट है, गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाओं पर विस्तृत टिप्पणी लिखिए। तो यहाँ शिक्षाएं जो है उनको पॉइंट्स वाइज आप डिटेल करते जाना है। उसके बाद है, गुरु तेग बहादुर जी की शहादत के लिए उत्तरदायी विभिन्न कारणों का वर्णन कीजिए, इसका महत्व दीजिए। इसमें पहले कारण बताने हैं आपने गुरु तेग बहादुर जी के, पहले इंट्रोडक्शन देने के बाद कि गुरु तेग बहादुर जी कौन थे, उनकी शहादत कैसे हुई, उसके पीछे क्या कारण थे, फिर उसका महत्व जो है वो उसके बारे में लिखना है और एंड में कंक्लूड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खालसा के नए इंजेक्शन और प्रतीकों पर विस्तार से चर्चा करें। अठारहवीं सदी की राज्य व्यवस्था में गुरमता और दल खालसा की भूमिका के बारे में आप क्या जानते हैं? ये खालसे के बारे में पहले बताना है, कैसे वो बना था, किसने बनाया, सारी उसका प्रोसीजर क्या था, उनके प्रतीक कौन कौन से हैं, उसके बारे में सारा डिटेल में बताना है। और नेक्स्ट इसमें अठारहवीं सदी की राज्य व्यवस्था में गुरमता और दल खालसा की क्या भूमिका रही है, क्या रोल रहा है, उसके बारे में आपने लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाओं का वर्णन कीजिए, महिलाओं की स्थिति के बारे में उनके क्या विचार थे, ये आपने बताना है। पहले सारे लिखने हैं, उसके बाद महिलाओं की स्थिति के बारे में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ के संकलन पर विस्तृत टिप्पणी लिखिए। ये आदि ग्रंथ का संकलन कैसे हुआ, ये सारा आपने यहाँ लिखना है। कौन कौन से गुरु इस ए, की बाणी इसमें दर्ज है और इसमें भगत, भट्ट और किसकी बाणी दर्ज है, वो सारा इसमें डिटेल में बताना कितनी कितनी है। उसके बाद है लंगर, मांझी और मसंद जैसे सिख संस्थाओं के विकास पर विस्तृत टिप्पणी लिखिए। अब है यूनिट सेकंड, जिसमें है महाराजा रणजीत सिंह के भू राजस्व प्रशासन की विवेचना कीजिए। एंड then 1849 से लेके 1957 तक प्रशासन बोर्ड की मुख्य उपलब्धियों का प्रशिक्षण कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणजीत सिंह की भू राजस्व व्यवस्था का आलोचनात्मक प्रशिक्षण कीजिए। एंड then प्रथम एंग्लो सिख युद्ध के कारणों एवं प्रभावों की विवेचना कीजिए। एंड then Ranjit Singh के अधीन लाहौर राज्य के एकीकरण और स्थापना की चर्चा कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराजा रणजीत सिंह के अधीन पंजाब में नागरिक और प्रांतीय प्रशासन का वर्णन कीजिए।
एंड देन महाराजा रंजीत सिंह के अधीन भू राजस्व व्यवस्था का वर्णन कीजिए। एंड देन बंदा बहादुर द्वारा स्वतंत्र शासन की स्थापना पर विस्तृत टिप्पणी लिखिए। एंड सेकंड यूनिट का लास्ट क्वेश्चन, अठारहवीं शताब्दी की राज्य व्यवस्था में गुरमता और दल खालसा की भूमिका प्रशिक्षण कीजिए। अब है यूनिट थर्ड, जिसमें है आदि धर्म आंदोलन की उत्पत्ति और विकास का पता लगाएं, इसके बारे में लिखें। और गदर आंदोलन के प्रमुख कारणों एवं परिणामों की विवेचना कीजिए, इसकी असफलता के क्या कारण थे, ये आपने बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंह सभा आंदोलन की उत्पत्ति, उद्देश्य और योगदान का विश्लेषण कीजिए। उसके बाद गदर आंदोलन की उत्पत्ति, प्रकृति और प्रभाव का प्रशिक्षण कीजिए। एंड नेक्स्ट है उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में पंजाब की सामाजिक संरचना का वर्णन कीजिए। अब फोर्थ यूनिट जिसमें है जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण और प्रभाव क्या थे, पंजाब के विभाजन के लिए उत्तरदायी परिस्थितियों की विवेचना कीजिए। एंड नेक्स्ट है 1839 से लेके 1966 के दौरान पंजाब में राजनीतिक घटनाक्रमों की चर्चा कीजिए। ये फोर्थ यूनिट में आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा और साथ में मैप का क्वेश्चन होगा। ये आपकी चॉइस है, आप दोनों में से कोई भी सॉल्यूशन उसका दे सकते हो। अगर लॉन्ग क्वेश्चन करते हो तो उसमें बहुत अच्छा क्वेश्चन करते हो तो तब भी 18 में से 15 मार्क्स आपके मैक्सिमम आ सकते हैं, लेकिन मैप में फुल मार्क्स आ सकते हैं। तो इसलिए मैप की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कर लेना। जितनी प्लेसेस बताई गई हैं ये सारी प्लेसेस अच्छे से फील करके उसकी प्रैक्टिस कर लेना। और इनकी एक्सप्लेनेशन, व्याख्यात्मक टिप्पणी लिखने के लिए चार के लिए बोला जाएगा, जैसे ये लिखा गया है वो भी आपने ज़रूर लिखनी होगी। ये प्लेसेस इस तरह से है: अमृतसर, करतारपुर, खडूर साहिब, ननकाना साहिब, लाहौर, लायलपुर, गोइंदवाल, सरगोधा, जैतो, मुखलिसपुर, आनंदपुर साहिब, हरगोबिंदपुर, करतारपुर, रोपड़, मोंटगोमरी, सरगोधा, माछीवाड़ा, कादियाँ। और आपका मैप उसमें दिया जाएगा और मैप पे आपने ये सारी फिल करनी होगी। इससे संबंधित आप और वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। Thank you so much. मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।